ओके, गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome back to our institute ECONS PILANI once again. तो आज हम ELECTROSTATICS में आगे कंटिन्यू करेंगे पार्ट टू में। तो लास्ट टाइम हमने बस क्वांटाइजेशन और चार्ज की प्रॉपर्टीज और चार्ज को क्रिएट करने के या अपीयर कराने के मेथड्स के बारे में बात करी थी, friction, conduction and, uh, induction. Okay, now अब हम आगे अगर बात करें तो यहाँ पे मेन बात होती है हमारी Coulomb's law की। तो यहाँ से ठीक है चीजें थोड़ी ग्रो करना स्टार्ट कर देती हैं। अब बेसिकली Coulomb's law कहता क्या है? Coulomb's law ये कहता है कि अगर आपके पास में दो कैसे चार्जेस हों, पॉइंट चार्जेस हों। पॉइंट चार्जेस मींस उनका सारा का सारा जो चार्ज है वो एक ही पॉइंट पे कंसंट्रेटेड होना चाहिए, बड़ी बॉडीज के लिए नहीं लगेगा डायरेक्टली ये। ओके, और दूसरी बात, जो दोनों चार्जेस हैं वो होने चाहिए रेस्ट पे, दोनों चार्जेस रुके हुए होने चाहिए। तो उस केस में जो दो चार्जेस हैं, let's say उनके बीच का डिस्टेंस है आर, तो वो दोनों चार्ज एक दूसरे के ऊपर एक फोर्स लगा रहे होंगे। अब डिपेंड करता है कि अगर दोनों का नेचर सेम है, मींस दोनों पॉजिटिव हैं या दोनों नेगेटिव हैं, तब तो ये फोर्स लगेगी रिपल्सिव, और अगर इनका नेचर अपोजिट है, मींस एक प्लस का एक माइनस का है, तब फोर्स हो जाएगी अट्रैक्टिव। ठीक है, तो Coulomb's law ये कहता है कि अगर दो पॉइंट चार्जेस हैं, उनके बीच में कुछ डिस्टेंस है, तो उनके बीच में जो फोर्स लगती है, electric force, it is directly proportional to product of the charges. Okay, इन दोनों चार्जेस का प्रोडक्ट जितना बड़ा होगा उतनी ही फोर्स ज्यादा होगी। प्रोपोर्शनैलिटी डायरेक्ट है, मींस अगर मैंने इनके प्रोडक्ट को कर दिया फाइव टाइम्स, पांच गुना, तो फोर्स भी फाइव टाइम्स हो जाएगी। अगर मैंने इनके प्रोडक्ट को कर दिया one by three times, one third, तो फोर्स भी वन थर्ड हो जाएगी, है ना। डायरेक्ट प्रोपोर्शनैलिटी का मतलब यही होता है। And this force is inversely proportional to the square of the distance between them. Inversely proportional है, मींस ये बात तो यहां पे क्लियर हो जानी चाहिए कि अगर मैं डिस्टेंस को बढ़ाता हूं तो फोर्स कम हो जाएगी, लेकिन because इनवर्स है और प्रोपोर्शनैलिटी स्क्वायर में है, इसलिए अगर मैं डिस्टेंस को डबल करता हूं तो बढ़ा रहा हूं, इसलिए फोर्स कम तो होगी सही, पर अगर मैंने डिस्टेंस को डबल करा तो वहां पे टू are का स्क्वायर होगा डिनोमिनेटर में, इसलिए टू का स्क्वायर इज फोर, तो फोर्स वन बाय फोर्थ हो जाएगी। इसका मतलब देखो सिंपल वर्ड्स में क्या है, अगर, अगर ये फोर्स प्रोपोर्शनल होती वन बाय are के, तब क्या होता, अगर मैं आर को डबल करता, ओके, तो फोर्स क्या हो जाती, कम तो होती, बट कितनी कम होती, तो यहां पे आर की जगह क्या आता, नया डिस्टेंस क्या होता, टू are, तो फोर्स क्या हो जाती, हाफ। ओके, लेकिन अब यहां पे क्या है, स्क्वायर है, इसलिए फोर्स are को बढ़ाने से फोर्स कम तो होगी, बट स्क्वायर के हिसाब से कम होगी वो। मींस अगर आर को मैंने थ्री टाइम्स कर दिया तो थ्री are का स्क्वायर क्या होगा, नाइन आर स्क्वायर, इसलिए फोर्स क्या हो जाएगी, वन बाय नाइन्थ। वो बातें हम आगे और भी कर लेंगे। तो अगर हम इन दोनों को कंबाइन कर देते हैं तो हमारे पास फोर्स की प्रोपोर्शनैलिटी वाला फॉर्मूला क्या जाता है कि force is proportional to Q one Q two upon R square. तो Coulomb's law की एग्जैक्ट स्टेटमेंट क्या होती है कि according to Coulomb's law For two point charges which are at rest या फिर stationary point charges, the electric force is directly proportional to the product of charges and inversely proportional to the square of distance between them. ये इसकी एग्जैक्ट स्टेटमेंट होती है। ओके, अब यहाँ पे हमने इन दोनों को, इस फोर्स को हमने लिख दिया proportional to Q1 Q2 upon R square. तो जब हम इसको हटाएँगे प्रोपोर्शनैलिटी को तो यहाँ पे एक कांस्टेंट आएगा, तो constant multiplied by Q1 Q2 upon R square. Okay, जो ये प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट होता है उसको हम लिखते हैं K अपॉन एप्सिलॉन आर, और यहाँ पे आता है Q1 Q2 by R square. पहले अभी हम एप्सिलॉन आर पे बात नहीं करते इतना, पहले हम डायरेक्टली बात करते हैं। तो इसलिए अगर हम बात कर रहे हैं एयर की या वैक्यूम की, तो अगर हमारा जो मीडियम है जिसमें कि दो चार्जेस रखे हुए हैं, if this this medium is air और वैक्यूम, ठीक है, तब जो ये एप्सिलॉन आर होगा ये क्या होता है इसके बाद हम आगे कर लेंगे, बट एयर या वैक्यूम के लिए इट इज वन। इसलिए एयर या वैक्यूम के लिए जो फोर्स का फॉर्मूला आता है वो बन जाता है K Q one Q two upon R square. Okay, जो ये के होता है इसको इलेक्ट्रोस्टैटिक कांस्टेंट बोलते हैं, अदरवाइज इसका दूसरा नाम भी होता है कप्पास कांस्टेंट, बट आप इसको सिंपल ऐसे याद रख लो, it is electrostatic constant. Okay, K की जो वैल्यू होती है it is nine into ten to the power nine. और यूनिट्स क्या होंगे, तो यूनिट्स निकालना है तो हम उस चीज के जिसके यूनिट निकालने होते हैं उसको हम अलग कर लेते हैं। तो यहाँ से अगर मैं के को अलग करूँगा तो के का फॉर्मूला क्या होगा, एफ इंटू आर स्क्वायर, तो F into R square divided by Q one Q two, तो यहाँ पे आ जाएगा Q one Q two. Okay, तो फोर्स की यूनिट क्या होती है, S I newton, R square means square of distance, SI unit of distance is metre, तो मीटर का स्क्वायर, और Q1 into Q2 charge की SI unit is coulomb, so it is coulomb square. Okay, तो K की जो यूनिट्स होती हैं these are newton metre square upon coulomb square. कई बार वो K के डायमेंशन भी पूछ लेता है, तो K के अगर डायमेंशन निकालने हैं हमको तो K की यूनिट क्या है, newton metre square upon coulomb square. तो न्यूटन इज फोर्स, फोर्स और एनर्जी के डायमेंशंस आपको नींद में भी याद होने चाहिए। तो फोर्स होती है M L T minus two, metre square means square of length, इसलिए ये हो जाएगी एल स्क्वायर। और चार्ज के डायमेंशन क्या होते हैं, तो चार्ज के डायमेंशन करंट क्या होता है, charge upon time basic form में, तो चार्ज का फॉर्मूला आता है करंट इनटू टाइम, इसलिए चार्ज के डायमेंशन क्या होंगे, करंट का डायमेंशन होता है A which is for ampere, T is for time, इसलिए यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या जाएगा, ए टी का स्क्वायर। ओके, इसको अगर हम एक साथ लिखेंगे तो एम अकेला है इसलिए M, L into L square is L cube, यहाँ पे टी की पावर माइनस की टू और डिनोमिनेटर में ए स्क्वायर टी स्क्वायर। इन दोनों को भी हम ऊपर ले जाएँगे तो ये बन जाएगा M L cube T minus two A minus two and T minus two. इसलिए ये आ जाएगा M L three T minus four and A minus two, because दोनों का नंबर सेम है इसलिए पावर आपस में ऐड हो जाएँगी, तो minus two minus two is minus का फोर। तो ये आ जाते हैं के के डायमेंशंस, ठीक है। अब पहले तो हम बात जो कर रहे हैं वो अभी हम एयर या वैक्यूम में ही बात कर रहे हैं, इसलिए अभी मैं दूसरी चीजों को नहीं ला रहा, इसलिए अभी हम सिर्फ एयर या वैक्यूम में बात कर रहे हैं। इसलिए आप बोल सकते हो कि जो दो चार्जेस हैं उनके बीच की जो फोर्स होगी वो वैल्यू कितनी आएगी उसकी, K Q one Q two upon R square, K is a constant. Okay, तो यहाँ से पहली चीज तो हम कुछ क्वेश्चंस यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं। अब बेसिक क्वेश्चंस कैसे आ सकते हैं इसमें, आपसे ऐसे बोलेगा कि दो चार्जेस हैं Q1 और Q2, उनके बीच का जो डिस्टेंस है let's say it is R, okay, कुछ भी वैल्यू हो सकती है। पहले टाइप के जो क्वेश्चंस बनेंगे, एक तो क्वेश्चंस वो बनेंगे जहाँ पे आपको वो चार्जेस की वैल्यू दे देगा और आर की वैल्यू दे देगा। मींस आपके पास देखो चीजें क्या क्या हैं, एक फोर्स, एक Q1, एक Q2 और एक आर, टोटल चार चीजें हैं आपके पास में। कोई भी तीन चीज दे करके फोर्थ चीज आपसे निकलवा सकता है। अब डिपेंड करता है कि कोई भी चीज जो उसने तीन चीजें दी हैं वो कौन सी दी है उसने, ठीक है ना। हो सकता है आपको Q1 दे दे, फोर्स दे दे, आर दे दे, Q2 निकलवा ले, बिकॉज K तो कांस्टेंट है ही, वो तो हमें पता होता ही है, ठीक है। या फिर हमें आर दे दे, ठीक है, और मतलब जैसे लेट्स से कि हमको उसने F और आर दे दिया, इनमें से कोई चार्ज निकलवा ले, या दोनों चार्ज और फोर्स दे दे, ठीक है। तो इस तरह से चारों में से कोई भी तीन दे करके फोर्थ चीज आपसे वो निकलवा सकता है। यहाँ पे मैक्सिमम वो बोर्ड लेवल पे टफ क्या कर सकता है, तो यहाँ पे बस गेम चलेगा आपका प्रीफिक्स का, ओके। जो आपके प्रीफिक्स होते हैं ना स्मॉल पावर के और बड़ी पावर के, स्मॉल प्रीफिक्स होते हैं ना deci, centi, milli, micro, nano, pico, femto, atto, और बड़े प्रीफिक्स होते हैं हमारे पास में deca, hecto, kilo, mega, giga, tera, peta, exa. उसके अलावा लेंथ की दो यूनिट्स होती हैं, एक एंगस्ट्रम, एक फर्मी मीटर। तो बस वो प्रीफिक्स का गेम खेलेगा यहाँ पे, और कुछ ज्यादा करने को होगा नहीं। तो मेन चीज ये है कि आपके पास क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि मान लो Q1 हो 6 माइक्रोकूलम, ओके, Q2 दे देगा आपको 3 मिली कूलम, और लेट्स से आपको डिस्टेंस दे दिया उसने, अ, 10 डेसीमीटर, और आपसे पूछेगा कि फोर्स क्या होगी। तो अगर आपको प्रीफिक्स वाली टेबल पूरी ढंग से याद है तब तो इसमें आपका वो कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि आपको सारे वैल्यूज पता होंगी। नहीं पता है तो आप एक बार उनको याद कर सकते हैं प्रीफिक्स के टेबल को, ओके। जैसे यहाँ पे पहला चार्ज कितना है, 6 microcoulomb, micro means 10 to the power minus six होती है, okay. Milli, milli means 10 to the power minus three, दूसरा charge आ गया हमारे पास में 3 milli coulomb, distance is 10 decimetre, ठीक है। अब डेसीमीटर का मतलब होता है 10 टू द पावर माइनस वन, तो डिस्टेंस कितना आ गया 1 मीटर। अब मेरे पास में Q1 है, Q2 है और Q, मतलब सॉरी Q1 है, Q2 है और R है, फोर्स निकालनी है। तो सिंपल सॉल्विंग, यहाँ पे कुछ खास नहीं होगा। तो K की वैल्यू क्या है, 9 into ten to the power nine S I system में ना, हमेशा आपको चीजें सॉल्व करनी चाहिए एस आई सिस्टम में, अनलेस कि वो सीजीएस की बात करे। यहाँ पे वो सीजीएस की बात इतनी नहीं करेगा because charge की सीजीएस यूनिट वैसे बच्चों को बोर्ड लेवल पे इतनी नहीं याद होती, ठीक है। वो हम लिखी तो थी वैसे 1 coulomb is 3 into ten to the power nine stat coulombs, okay, but normally नहीं करता वो सीजीएस में। तो फोर्स हो जाएगी, तो के हो जाएगा 9 into ten to the power nine, Q one Q two, तो Q one is six into ten to the power minus six and Q two is 3 into ten to the power minus three upon square of distance, distance is what, 1 metre, तो 1 का स्क्वायर। तो बस यहां से खत्म काम। सॉल्विंग में क्या करना चाहिए हमको, अगर डेसिमल होते हैं तो सबसे पहले हमको डेसिमल्स को रिमूव कर देना चाहिए। डेसिमल यहां पे है नहीं, इसलिए पहला स्टेप कैंसिल। दूसरा स्टेप होता है कि 10 की जितनी पावर्स हैं उनको एक तरफ रख लो आप। तो 10 की पावर्स यहां पे कौन सी हैं, 10 to the power 9, 10 to the power minus six, 10 to the power minus three, okay. और जो numbers हैं उनको अलग लिख लो, तो 9 इंटू सिक्स इंटू थ्री, numbers को हमने अलग लिख लिया। फोर्स है इसलिए यूनिट क्या होगा उसका, न्यूटन, ओके। अब ये हो जाएगा 9 इंटू एटीन, सिक्स थ्री जा एटीन, और 10 के सारी पावर्स, सबका नंबर सेम है इसलिए पावर्स आपस में ऐड हो जाएंगी। तो ये कितने हो जाएगी, 9 माइनस 9, तो ये चीज तो होगी 10 to the power 0 which is 1। Force क्या बचेगी, 18 इंटू 9। अब 18 टेन जा होता है 180, उसमें से 18 कम करेंगे हम तो हो जाएगा 162 न्यूटन। ये आ जाती है हमारे पास में फोर्स की वैल्यू। अब इसमें सबसे टफ करना होगा ना, तो वो क्या करेगा, वो आपसे आर निकलवाएगा, because are का स्क्वायर है, तो आर का स्क्वायर है तो बाद में आपको रूट भी लेना पड़ जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा खिंच जाएगा उसमें, और कुछ नहीं होगा। जैसे अगर मैं सेम क्वेश्चन की बात करूं, इसमें उसने आपको आर नहीं दिया होता और आपको फोर्स दे दी होती तो आपको आर स्क्वायर निकालना पड़ता, तो कई बार क्वेश्चन थोड़ा अप्रोक्सीमेशन वगैरह में जा सकता है, फिर भी एक लेवल से ज्यादा टफ वो करता नहीं है। बट फिर भी अगर ऐसा एक क्वेश्चन लेना हो, मैं कह दूं कि Q1 है 10 coulombs, let's say Q2 है इट इज 3, uh, मिली कूलम, यानी कि 3 into ten to power minus three, और अगर जो फोर्स लग रही है, let's say force की वैल्यू आएगी इट इज 27 न्यूटन्स, तो आपसे पूछेगा बताओ उनके बीच का डिस्टेंस कितना होगा। तो यहां पे आपको क्या करना होगा, force is K Q one Q two upon R square, तो आर स्क्वायर कितना हो जाएगा, K Q one Q two upon F, यानी कि अपॉन फोर्स, ओके। तो आर स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, K, K is 9 into 10 to the power 9, okay. Q1 into Q2, so Q1 is 10, Q2 is 3 into 10 to the power minus 3, okay, upon force. Force की वैल्यू कितनी है? 27। तो यहाँ पे 9 into 3 is 27, 27 से 27 कैंसल्स आउट। तो यहाँ पे आर स्क्वायर कितना हो जाएगा? ये 10 टू द पावर 9 और 10 टू द पावर 1, तो 10 to the power 10 into 10 to the power minus 3, तो हो जाएगा 10 की पावर 10 माइनस 3 यानी कि 10 टू द पावर 7। तो R square is 10 to the power 7। तो आर क्या होगा? तो यहाँ पे आप इसको एक काम करो, आपको रूट लेना है ना इसका, तो इसको आप ऐसे कर लो 10 to the power 6 into 10 to the power 1, okay. Power हमेशा अगर आप इवन रखोगे तो रूट के बाहर इजीली आ जाती हैं। तो 10 टू द पावर 6 है, इससे रूट के बाहर क्या आएगा? 10 टू द पावर 3, है ना, पावर हाफ आती है। और यहाँ पे क्या बच गया आपके पास में? रूट ऑफ 10, ओके। अब 10 का root let's say it is 3.2 के आसपास होता है, तो अगर 10 का रूट इज 3.2 तो आपका आंसर आ गया यहाँ पे इतना अप्रोक्सीमेट, ठीक है। अप्रोक्सीमेट आप कर सकते हो 3.18 या जो भी मानना हो, रूट 10 को वो मान सकते हो, थोड़ा सा बड़ा होगा 3 से। अप्रोक्सीमेट कैसे करते हैं देखो, जैसे 9 है, 9 का रूट इज 3, ओके। 9 के बाद अगले नंबर का रूट क्या होता है? 16, इसका रूट क्या होता है? 4। तो यानी कि जो रूट 10 है वो इन दोनों के बीच में है, तो वैल्यू दोनों के बीच में आएगी। अब 9 और 16 के बीच में गैप कितना है? 7 का, है ना, 16 माइनस 9 इज 7। तो आप 9 से एक ही नंबर तो ऊपर बढ़े हो, तो आप जो गैप है 7 का, ठीक है, तो उसमें से आप एक ही आगे गए हो, तो आपको कितना ऐड कर देना चाहिए इसमें? 3 प्लस 1 बाय 7। नॉर्मली हम इस तरह से चल लेते हैं उस चीज को, ठीक है। ये टोटल 7 का गैप है, आप सिर्फ एक ही आगे आए हो तो कितना आगे आना चाहिए? 1 बाय 7। तो ऐसे अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालना थोड़ा सा आसान हो जाता है उसमें। तो पहले कैटेगरी के क्वेश्चंस तो ये आते हैं। दूसरी कैटेगरी के क्वेश्चंस में आपको इनिशियल कंडीशन देगा और फाइनल कंडीशन देगा। इनिशियल और फाइनल कंडीशंस के बीच में आपको घुमाएगा। उसमें कैसे क्वेश्चंस आएंगे? ऐसे बोलेगा कि दो चार्जेस थे Q1 Q2, जो भी उनके बीच में डिस्टेंस था, कहेगा इनिशियली उनके बीच में फोर्स कितनी थी? F naught, okay, initial force is F naught. अब फाइनल में क्या कहेगा वो कि जो पहला चार्ज है, let's say it is doubled, पहले वाले चार्ज का मैग्नीट्यूड उसने डबल कर दिया, जो दूसरा वाला चार्ज है उसका मैग्नीट्यूड इसने 1/4 कर दिया, 1/4, और जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस को मान लो इसने कर दिया 10 टाइम्स। तो यहां से आपसे दो चीज पूछ सकता है वो, या तो वो पूछेगा कि नई फोर्स अब जो लगेगी, let's call it F dash, कहेगा कि नई फोर्स और पुरानी फोर्स का रेशियो क्या होगा, तो फिर भी थोड़ा जल्दी हो जाएगा। कई बार वो परसेंटेज चेंज में बात करता है, बट हालांकि परसेंटेज चेंज में इतने क्वेश्चंस नहीं देगा वो, तो परसेंटेज चेंज निकालना पड़ता है। उसमें क्या होता है, चेंज ऑफ फोर्स, जो भी फोर्स में चेंज हुआ है किसी भी चीज का परसेंटेज चेंज क्या होता है, change upon original into 100। इसलिए फोर्स का परसेंटेज चेंज क्या होगा, Change in the value of force upon original force which is F naught into 100. This is the basic formula for calculating percentage change in any quantity. Okay? और फोर्स का चेंज क्या होगा, किसी भी चीज का चेंज क्या होता है, final value minus initial value, change ये हो गया, अपॉन हमेशा इनिशियल वैल्यू होती है ना, डिनोमिनेटर में हमेशा इनिशियल वैल्यू होती है जो पहले होती है वैल्यू शुरुआत में, ओरिजिनल वैल्यू। तो ये परसेंटेज का फॉर्मूला आ जाएगा। तो करना क्या है, आपको नई फोर्स निकालनी है। तो इसको कैसे करते हैं, आप पहले तो बोलोगे कि जो पुरानी फोर्स थी उसकी वैल्यू कितनी आती, K Q one Q two upon R square. Okay, अब नई फोर्स क्या आएगी, तो नई फोर्स क्या आएगी उसके लिए हमको बोला है कि Q1 को उसने डबल कर दिया, तो नया वाला जो Q1 है, Q1 dash है, पुराने का डबल हो गया, इसलिए वो कितना हो गया, टू इंटू क्यू वन। जो दूसरा वाला है वो वन फोर्थ कर दिया, इसलिए दूसरा वाला चार्ज क्या हो जाएगा, Q two dash by fourth, one fourth कर दिया उसको। और जो डिस्टेंस है नया वाला उसको उसने टेन टाइम्स कर दिया, इसलिए जो नया डिस्टेंस है आर डैश वो पुराने डिस्टेंस का टेन टाइम्स हो गया, ten times of R naught या आर लिया है आपने तो आर ले लो उसको। ओके, अब पुरानी फोर्स तो ये थी जो हमारे पास में है, ये K Q one Q two by R square. नई वाली फोर्स क्या होगी, के तो वही रहेगा, नया वाला क्यू वन, नया वाला क्यू टू और नए वाले आर का स्क्वायर। तो आपने सिंपली यहां से वैल्यूज को उठाना है, यहां पे रखना है और बाद में इनको या तो डिवाइड कर दो या उसके टर्म्स में निकाल लो। तो कैसे आएगा आंसर देखो, तो नई वाली फोर्स क्या आएगी, के, अब नया वाला क्यू वन, तो नया वाला क्यू वन कितना है, टू क्यू वन, नया वाला क्यू टू कितना है, क्यू टू बाय फोर, तो नया वाला क्यू वन हो गया टू क्यू वन, नया वाला क्यू टू कितना हो गया, क्यू टू बाय फोर, और नया डिस्टेंस कितना हो गया, टेन आर, उसका स्क्वायर। इसलिए कितना बन जाएगा, यहां से कट गया तो आ जाएगा वन बाय टू, यहां पे आ जाएगा K Q one Q two. अब डिनोमिनेटर में टेन आर का आएगा स्क्वायर, टेन का square is hundred into R square. Okay, तो यहां से वन बाय टू हंड्रेड बाहर आ जाएगा और ये बन जाएगा K Q one Q two by R square. जो ये वैल्यू आई है K Q one Q two by R square, ये हमारी पुरानी फोर्स की वैल्यू है, ओरिजिनल फोर्स की वैल्यू है, इसलिए हम यहाँ पे इसको रख सकते हैं। एफ डैश क्या हो जाएगा, one by two hundred multiplied by पुरानी force which is F naught. Okay, तो यहां से F dash by F naught का अगर मैं रेशियो निकालूंगा तो it will become one upon two hundred. जो पूछा है उसने रेशियो वो ऐसे निकल जाएगा। अगर उसने परसेंटेज चेंज की बात करी है तो परसेंटेज चेंज बताया मैंने आपको, नई force minus original force upon original force into hundred होगा। तो बस नई फोर्स क्या है, नई force is F naught upon two hundred, ये रही वैल्यू।
माइनस पुरानी force it is F naught upon original force it is F naught multiplied by hundred. तो यहां से क्या फॉर्मूला आएगा हमारे पास में, F naught by two hundred minus F naught, तो एलसीएम क्या हो जाएगा 200, इसलिए परसेंटेज चेंज क्या आएगा F naught minus two hundred F naught upon two hundred, और जो ये एफ नॉट है ये यहीं पे रहेगा डिनोमिनेटर में, मल्टीप्लाई किससे करना है इसको 100 से, तो मल्टीप्लाई कर दिया 100 से, ये कट गया। अब F naught minus two hundred F naught is minus one ninety nine F naught, denominator में टू एफ नॉट, ये कट गया, तो माइनस का one ninety nine by two percent, यानी कि 99.5%। ओके, यहां पे अगर 200 होता तो it will have become 100। Okay, तो उसमें से एक पॉइंट कम कर दिया तो 99.5। माइनस साइन शोज कि जो फोर्स है वो कम हुई है, डिक्रीज हुई है। अगर फोर्स बढ़ जाती तो percentage change would have been positive. Okay, तो एक कैटेगरी ये हो जाती है इस क्वेश्चंस में, इससे ज्यादा कुछ खास मॉडिफाई करेगा नहीं वो। वैसे तो इसमें कैटेगरी और बन जाती है जहां पे आपको चार्जेस की वैल्यूज वो परसेंटेज चेंज में बोल देगा कि Q1 is increased by 30% या Q2 is decreased to 10%, तो वहां पे भी हमें परसेंटेज चेंज में थोड़ा सा गेम खेलना होता है और कुछ नहीं होता। तो वो भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं। अगर ऐसे बोला है कि चलो पहले जो फोर्स थी it is F naught, okay, उसके बाद बोलेगा कि पहला चार्ज है it is increased by 40%, ठीक है, दूसरा जो चार्ज है उसके लिए बोलेगा डिक्रीज्ड टू 20%, और जो डिस्टेंस है उसके लिए बोल देगा कि इंक्रीजेस बाय 10%। ओके, फिर से सेम बात पूछ लेगा आपसे कि बताओ अब जो नई फोर्स होगी और जो पुरानी फोर्स होगी उनका रेशियो क्या आएगा। तो पहले उसने डायरेक्टली बोल दिया था कि ये डबल हो गया, ये वन बाय फोर्थ हो गया, ये 10 टाइम्स हो गया। थोड़ा सा एक्स्ट्रा खींचने के लिए वो परसेंटेज चेंज का यूज कर सकता है क्वेश्चन में। इसमें भी कुछ खास बात नहीं है, बस आपको ध्यान क्या रखना होता है यहाँ पे कि जब वो वर्ड यूज करता है बाय, जब भी वर्ड यूज करता है बाय तो आपको वहां पे प्लस या माइनस यूज करना होता है। कैसे देखो, इसने बोला है कि जो Q1 है, नया वाला Q1 है, तो Q1 is increased by 40%। इसका मतलब क्या हुआ कि Q1 पहले जो भी था अब उससे 40% ज्यादा हो गया है। मींस नया वाला Q1 क्या हो गया, पुराना वाला Q1 plus पुराने वाले Q1 का 40% ऐड हो जाएगा। इसलिए इसने जब वर्ड यूज करा है बाय तो आपको यहां पे प्लस या माइनस यूज करना पड़ता है। अगर उसने कहा होता डिक्रीज्ड बाय 40% तो मैं यहां पे Q1 minus लगाता 40% का। बस इतना करना होता है जब वर्ड यूज करता है वो बाय। जब वर्ड यूज करता है वो टू, तो आप directly equal to word use कर सकते हो। ओके, तो जैसे नया Q1 dash कितना आ जाएगा, तो Q1 plus 40% को हटाना है तो डिनोमिनेटर में 100, ऑफ को हटाना है तो मल्टीप्लाई इंटू Q1, तो ये कट के कितना हो गया टू बाय फाइव। आप एलसीएम लोगे तो फाइव प्लस टू इज सेवन, तो नया Q1 is seven Q one by five.
सिमिलरली अगर मैं बात करूं डिस्टेंस की, तो जो नया डिस्टेंस है उसको बोला है it is increased by 10%। चलो इसको हम इंक्रीज की जगह डिक्रीज्ड मान लेते हैं। तो अगर डिक्रीज करा है इसका मतलब नया वाला डिस्टेंस क्या होगा, पुराना डिस्टेंस माइनस पुराने डिस्टेंस का 10% उसमें से सब्ट्रैक्ट करना है because of the word by, इतने से कम या ज्यादा किया है। तो यहां पे कितना हो जाएगा आर, ये टेन बाय हंड्रेड आर यानी कि आर बाय टेन, तो ten minus one it is nine R by ten, तो नया डिस्टेंस ये हो गया। और जो Q2 है इट इज डिक्रीज्ड टू, यहां पे वर्ड कौन सा है टू, तो यहां पे आपने कोई प्लस माइनस नहीं करना, यहां पे डायरेक्टली आप लिखोगे कि अब Q2 कितना हो चुका है नया वाला, कि पुराने वाले का 20% हो गया है, डिक्रीज्ड टू इतना हो चुका है वो, इसलिए नया वाला Q2 डैश क्या आएगा twenty by hundred into Q two यानी कि Q two by five. इसके बाद वो काम आपने सेम ही करना है। आपके बार पुरानी फोर्स आप लिखोगे K Q one Q two by R square, नई फोर्स लिखोगे के नया वाला Q1 नया वाला Q2 अपॉन नए वाले डिस्टेंस का स्क्वायर, फिर दोबारा से रेशियो ले लो या फिर नई फोर्स को पुरानी फोर्स के टर्म्स में ले आओ। इसके बाद थोड़े से अब हम बात करते हैं, देखो मीडियम की बात करते हैं। तो क्या होता है, जो ग्रेविटेशनल फोर्स होती है, जैसे आपने इलेवेंथ में पढ़ी होगी, तो ग्रेविटेशनल फोर्स में मीडियम का कोई डिफरेंस नहीं आता। मींस अगर दो मासेस है एक एक किलो के, उनके बीच में डिस्टेंस कितना है आर, उनको चाहे आप हवा में रखो, चाहे पानी में रखो, चाहे लकड़ी में रखो, चाहे किसी भी मीडियम में रख दो, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो मीडियम पे डिपेंड नहीं करती, it is independent of the medium. But charges के केस में क्या होता है, अगर दो चार्जेस हैं, उनको एयर में रखा है या वैक्यूम में रखा है, हालांकि एयर और वैक्यूम में भी डिफरेंस होता है, बट अभी ट्वेल्थ लेवल पे हम उनमें डिफरेंस मानते नहीं है, हम कहते हैं सेम ही चीज है जी, कोई डिफरेंस नहीं है उसमें। लेकिन अगर दो चार्जेस को आपने पानी में रख दिया या दो चार्जेस को आपने नाइट्रोजन में रख दिया, मींस अगर आपने मीडियम चेंज कर दिया तो फोर्स चेंज हो जाती है। चेंज होती क्यों है फोर्स, पहले उसको समझ लेते हैं, हालांकि शायद कोई पूछेगा नहीं आपसे, बट फिर भी पता होना चाहिए। अगर दो चार्जेस हैं, अगर ये एयर में है तब तो बस ये दोनों आपस में कर रहे हैं इंटरेक्ट, ये उसके ऊपर फोर्स लगा रहा है, ये उसके ऊपर लगा रहा है। बट let's say कि हमने इसको किसी मीडियम में रख दिया, ओके, मतलब ये वाला चार्ज प्लस का है और ये वाला चार्ज माइनस का है, मतलब मीडियम आपने ले लिया लेट्स से वाटर, ठीक है। तो वाटर के अंदर क्या होता है, आयंस होते हैं प्लस माइनस के ना, H प्लस और OH माइनस। इसलिए क्या होगा, जो पॉजिटिव चार्ज है ना, इसको नेगेटिव चार्जेस घेर लेंगे, इसके आसपास नेगेटिव चार्जेस जमा हो जाएंगे। सिमिलरली जो नेगेटिव चार्ज है इसके आसपास कौन से चार्ज जमा हो जाते हैं, पॉजिटिव। तो अब जो ये पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव के पास में जमा हो गए, इसीलिए इस पॉइंट पे जो इसका इन्फ्लुएंस था, जो इसकी फोर्स थी, वो अब डिक्रीज हो जाएगी, बिकॉज ओवरऑल तो ये चार्ज कम हो गया नेगेटिव, बिकॉज पॉजिटिव मिल गए। सिमिलरली ऐसे ही यहां पे जो पॉजिटिव था, तो यहां पे जो इसकी फोर्स लग रही थी, तो ये बिकॉज अब ये पॉजिटिव के साथ में नेगेटिव वाले चार्ज आ गए बहुत सारे, इसलिए उसका इन्फ्लुएंस कम हो गया। जैसे मेरे पास मान लो कोई गर्म कोयला होता और उसको मैंने बर्फ के अंदर रख दिया होता, तो जो बाहर गर्मी होती है अब जो पहले मिल रही होती है वो नहीं मिलेगी। इसलिए मीडियम की वजह से इलेक्ट्रिक फोर्सेस वो चेंज हो जाती हैं। इसलिए हम बोलते हैं कि अगर हम किसी मीडियम में बात कर रहे हैं तो जो हमारा फॉर्मूला आता है फोर्स का वो क्या हो जाता है, के अपॉन एप्सिलॉन आर। और जो ये के होता है ये इसको खुद को भी हम ऐसे लिख सकते हैं कि one upon four pi epsilon naught. Okay, तो जो फॉर्मूला बनेगा फोर्स का वो क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught epsilon R into Q one Q two by R square. तो बात करते हैं कि ये एप्सिलॉन नॉट या एप्सिलॉन आर क्या होता है। ओके, ग्रीक सिंबल है, इसको बोलते हैं हम एप्सिलॉन। ठीक है, तो पहले हम इसी के ऊपर बात कर लेते हैं। तो जो ये चीज होती है एप्सिलॉन, इसको हम बोलते हैं परमिटिविटी, परमिटिविटी। ओके, अगर मैं किसी मीडियम के लिए बात कर रहा हूं तो इसको हम लिखते हैं epsilon M, means permittivity of a medium. अब ये मीडियम कुछ भी हो सकता है, अगर वाटर होगा तो उसकी परमिटिविटी एप्सिलॉन ऑफ वाटर, अगर है ना स्टील है तो एप्सिलॉन ऑफ स्टील, उस तरह से। ठीक है, तो परमिटिविटी बेसिकली होती क्या है, ये वर्ड आता है परमिट से। परमिट का मतलब होता है कि कोई मीडियम दो चार्जेस के बीच का जो इंटरेक्शन है, जो फोर्स है, उसको कितना अलाउ करता है या कितना उसको लिमिट करता है। जैसे रोड होते हैं ना, कई ट्रक वगैरह होते हैं, उनके पास में नेशनल परमिट होता है तो वो किसी भी स्टेट में जा सकते हैं। कईयों के पास सिर्फ स्टेट परमिट है तो उनको वो दूसरे स्टेट में जाना अलाउ नहीं होता। तो यहाँ पे बात होती है अलाउ के हिसाब से। What is permittivity? Permittivity is, uh, that property of a medium which defines how much that medium allows the interaction between two charges. कितना वो उनको अलाउ करता है, उस वे में होती है। तो एक्चुअली एप्सिलॉन एम हमारे लिए कोई खास काम की बात आएगी नहीं। अगर हम यहां पे बात करते हैं एप्सिलॉन नॉट की, तो epsilon naught is what? It is permittivity of air और वैक्यूम। ओके, एयर या वैक्यूम के लिए परमिटिविटी की वैल्यू कितनी होती है? तो it is experimentally calculated and it is equal to 8.85 into ten to the power minus twelve. Okay, इसकी यूनिट क्या होंगी? तो हमने कहा था कि जो के है वो होता है one upon four pi epsilon naught. तो यहां से आप निकाल सकते हो, आपको के पता है, फोर पता है, पाई पता है, तो आप एप्सिलॉन नॉट भी निकाल सकते हो। तो एक्सपेरिमेंटली नहीं, इसको तो हमने मैथमेटिकली ही निकाल लिया है। एक अच्छा क्वेश्चन बन सकता है जहां पे आपको पूछे कि भाई आपको प्रूव करना है कि एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू ये आती है, तो वहां पे आप इसको प्रूव कर सकते हो, तो कैलकुलेशन हो जाएंगे, अदरवाइज कुछ भी नहीं है। ठीक है, बट मैं बात किसकी कर रहा हूं, यूनिट्स की बात कर रहा हूं। तो अगर मैं एप्सिलॉन नॉट को देखूंगा तो it is equal to one upon four pi into K, means जो यूनिट है एप्सिलॉन नॉट की वो के की रेसिप्रोकल आएंगी। के की यूनिट्स क्या आई थी हमारे पास में, newton metre square upon coulomb square, इसलिए एप्सिलॉन नॉट की जो यूनिट्स होंगी वो इसकी रेसिप्रोकल होंगी। मींस Coulomb square upon newton metre square. Same thing goes with the dimensions. जो डायमेंशंस आएंगे एप्सिलॉन नॉट के, वो के के डायमेंशंस के उल्टे आ जाएंगे। तो हमने निकाल रखे हैं, तो वहां से आप इसको निकाल सकते हो। तो ये वैल्यू होती है एप्सिलॉन नॉट की। बट यहां पे हम जो मेनली डिफाइन करते हैं वो क्या करते हैं हम, epsilon R. Epsilon R is called relative permittivity, किसी भी मीडियम के लिए relative permittivity of a medium. अब हम रिलेटिव निकालते क्यों हैं? रिलेटिव इसलिए निकालते हैं हम कि लेट्स से कि मान लो कोई एक चीज है, मान लो कोई पानी की बोतल है, एक बोतल का प्राइस है 23.2 रुपीस, दूसरी बोतल का जो प्राइस है इट इज 46.4 रुपीस, एक और बोतल है उसका प्राइस मान लो ऐसे कुछ हो जाए लेट्स से 232 रुपीस, ठीक है। तो एक तो हम सारी वैल्यूज को याद रखें, या फिर एक मैं कह दूं कि भाई जो बोतल 23.2 रुपीस की ना, इसको बेस मान लो, तो आप डायरेक्टली बोलो कि भाई जो दूसरी बोतल है इसका प्राइस इससे डबल है, वो बोतल है इसका प्राइस इससे 10 टाइम्स है, तो याद रखना आसान हो जाता है हमारे लिए किसी भी चीज के हिसाब से ना। आप कपड़े देखने गए, वो कपड़े दिखा रहा है, उसने एक कपड़ा दिखा दिया आपको कि ये 500 रुपए का है, दूसरा कपड़ा बोले भाई साहब इससे डबल महंगा है, तीसरा कपड़ा जी इससे हाफ रेट का है। तो एक चीज को हम रेफरेंस बना लेते हैं, तो वहां से हमको बाकी चीजों को कैलकुलेट करना आसान हो जाता है। जैसे कि हम रिलेटिव डेंसिटी भी निकालते हैं, है ना, बहुत चीजें होती हैं जहां पे हम रिलेटिव निकाल लेते हैं। तो what is relative permittivity? Relative permittivity is simply the ratio of permittivity of a medium upon permittivity of air और वैक्यूम। तो यहां से हमें क्या है, देखो अगर मैं कह रहा हूं कि किसी मीडियम की पर रिलेटिव परमिटिविटी इज 5, इसका मतलब सिंपल सी बात क्या हो गई कि उस मीडियम की जो परमिटिविटी है exactly it is 5 times of permittivity of air, यहां से यह मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो फिर हमें इस वैल्यू के हिसाब से याद नहीं रखना, हम सिंपल बोल सकते हैं कि भाई एयर के कंपैरिजन में उस मीडियम की परमिटिविटी 5 टाइम्स है। जैसे वाटर की बात करते हैं अगर हम, तो वाटर की रिलेटिव परमिटिविटी इज 81, तो यहां से याद रखना आसान है। एक तो मैं कहूं कि वाटर की परमिटिविटी इज 81 इंटू ये वैल्यू, और फिर आपको बोलूं याद करने के लिए, तो वो फिर भी मुश्किल हो जाएगा, और यहां से आसान हो जाएगा बिकॉज सिंपली आपको याद रखना है कि relative permittivity of water is 81, तो काम खत्म, जो भी वैल्यू आएगी उसको 81 से मल्टीप्लाई कर लेंगे। इसलिए रिलेटिव परमिटिविटी की इंपॉर्टेंस हो जाती है। ओके, तो यहां पे एक तरह के क्वेश्चंस तो वैसे आते हैं, जैसे आपसे बोलेगा कि दो चार्जेस हैं, वही Q1 Q2, कोई डिस्टेंस है उनके बीच में और वो रखे हुए एयर में, तब उनके बीच में जो फोर्स लग रही है इट इज एफ नॉट। फिर बोलेगा कि अगर मैंने उनको रख दिया वाटर में, अगर मैंने उनको वाटर में रख दिया, लेट्स से उसने आपको फोर्स की वैल्यू भी दे रखी होती कि इट इज मान लो 162 न्यूटन्स, जब दो चार्जेस के बीच में कुछ भी डिस्टेंस है वो रखे हुए एयर में, द फोर्स इज 162 न्यूटन्स। कह रहा अगर मैंने उनको वाटर में रख दिया तो नई फोर्स क्या होगी?
फोर्स जो वाटर में लगेगी उसकी वैल्यू क्या होगी। अब यहाँ पे एक बात तो आप डायरेक्टली देख सकते हो इस फॉर्मूले से, ठीक है। यहाँ पे देखो जो ये वैल्यू है एप्सिलॉन आर, एप्सिलॉन आर की जो वैल्यू है वो एयर के लिए कितनी आएगी। अगर मैं एप्सिलॉन आर यानी कि रिलेटिव परमिटिविटी की बात करूँ फॉर एयर या वैक्यूम, तो एयर या वैक्यूम के लिए बात करूँगा अगर, तो मीडियम कौन सा हो गया हमारा। अब जो हमारा मीडियम है वो क्या हो गया, ऊपर एयर आ गई, नीचे भी एयर की परमिटिविटी आ गई, तो it is simply epsilon naught upon epsilon naught यानी कि 1। Means relative permittivity for air और वैक्यूम इट इज 1। ये बात आप डायरेक्टली याद रख सकते हो, इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में कहा था आपको कि ये एयर के लिए 1 आ जाती है। डेफिनेशन वाइज भी कुछ खास नहीं है। What is relative permittivity, how do you define it? कि relative permittivity is simply the ratio of permittivity of a medium and permittivity of air और वैक्यूम। ओके, तो यहाँ पे देखो एक बात तो आ रही है, जब हमने फॉर्मूला ऐसे लिखा है इसका, ये रहा फॉर्मूला, तो रिलेटिव परमिटिविटी जितनी ज्यादा होगी फोर्स उतनी ही कम हो जाएगी उनके बीच में। सबसे मिनिमम वैल्यू किसके लिए आती है, एयर के लिए, इसलिए रिलेटिव परमिटिविटी कभी भी 1 से छोटी नहीं हो सकती, तो ये वैल्यू बढ़ती बढ़ती है। इसलिए आप किसी भी मीडियम में रखोगे चार्जेस को तो उनके बीच की फोर्स ओरिजिनल फोर्स से कम ही होनी है, बढ़ नहीं सकती कभी भी। ओके, तो अगर आपने उनको वाटर में रख दिया है तो वाटर में रखने के बाद जो नई फोर्स आएगी वो क्या आएगी, इस क्वेश्चन में बोलेगा कि उसने कुछ चेंज नहीं करा, सिर्फ मीडियम चेंज करा है, मतलब चार्जेस भी वही हैं और डिस्टेंस भी वही है। तो अब जो नई फोर्स आएगी वो क्या आएगी, जो पुरानी फोर्स थी वो क्या थी, एफ नॉट 162, और इसकी वैल्यू क्या आई होती, one upon four pi epsilon naught, है ना, रिलेटिव परमिटिविटी एप्सिलॉन आर तो 1 हो जाती, और यहाँ पे क्या आता, Q one Q two by R square. अब जो नई फोर्स आएगी उसकी वैल्यू क्या आएगी, one upon four pi epsilon naught epsilon R into Q one Q two by R square. तो अगर मैं यहाँ पे एप्सिलॉन आर को बाहर निकाल लूँ तो बाकी सब चीजें तो एक साथ रह जाएँगी, तो बाकी सब चीजें क्या होंगी, one upon four pi epsilon naught multiplied by Q one Q two by R square. और जो ये वैल्यू है ब्रैकेट के अंदर, it is what, it is the value of original force F naught. Means जो आपकी नई फोर्स होगी it is equal to F naught upon epsilon R. Directly आप इस तरह से रेशियो याद रख सकते हो। कई बार तो सिंपली एक नंबर में वो जस्ट आपसे रेशियो पूछता है, तो नई फोर्स अपॉन पुरानी फोर्स का रेशियो क्या आएगा, वन अपॉन एप्सिलॉन आर। अब वाटर के केस में हमें गिवन है मान लो कि epsilon R is 81, relative permittivity of water is 81, इसीलिए हम बोल सकते हैं कि जो नई फोर्स आएगी वो क्या आएगी, पुरानी फोर्स अपॉन 81, पुरानी फोर्स थी 162, इसलिए नई फोर्स क्या जाएगी 2 न्यूटन, ठीक है ना, 81 से 162 कट जाएगा, मींस फोर्स 1 अपॉन 81 टाइम्स हो गई, ठीक है। तो ये फंडा होता है हमारे पास में रिलेटिव परमिटिविटी का या एब्सोल्यूट परमिटिविटी का। एक और चीज है यहाँ पे।
आगे के लिए बता रहा हूं, जब भी कोई फॉर्मूला आप लिखोगे, आगे बहुत सारे फॉर्मूले आएंगे, सिलेक्ट्रो ना Electric field के आएंगे, पोटेंशियल, पोटेंशियल एनर्जी के बहुत सारे। तो किसी भी फॉर्मूले में अगर एप्सिलॉन नॉट दिया हुआ है और वो फॉर्मूला आपने लिखा है किसके लिए, एयर या वैक्यूम के लिए फॉर्मूला है। फॉर एग्जाम्पल आगे की चीजें बस जस्ट मैं बता रहा हूं आपको, जैसे कैपेसिटेंस का फॉर्मूला आएगा आपके पास में, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की capacitance is epsilon naught A by D. A और डी क्या होता है, छोड़ो उस चीज को, यहां पे फोकस करते हैं। या फिर Electric field का फॉर्मूला आएगा sigma upon two epsilon naught. Okay, तो ये दोनों फॉर्मूले होते हैं एयर के लिए। तो जब भी कोई फॉर्मूला आपको एयर के लिए पता है, उसी फॉर्मूले को आपको लिखना क्या है, मीडियम के लिए लिखना है। तो जब भी मीडियम के लिए लिखना होगा ना, तो सिंपली याद रखना, जहां पे भी एप्सिलॉन नॉट आया हुआ है उसके साथ आप एप्सिलॉन आर यानी कि रिलेटिव परमिटिविटी को मल्टीप्लाई कर दोगे। मींस कैपेसिटेंस कैपेसिटर की किसी भी मीडियम में वो क्या हो जाएगी, तो जहां पे भी एप्सिलॉन नॉट है ना, उसके साथ आप एप्सिलॉन आर को मल्टीप्लाई कर देना, तो वो फॉर्मूला उस मीडियम के लिए हो जाएगा। जिस भी फॉर्मूले में एप्सिलॉन नॉट आ रखा है, अगर वो एयर के लिए है तो ठीक है, मीडियम के लिए कर रहे हो तो वहां पे एप्सिलॉन नॉट की जगह पे क्या हो जाएगा, epsilon naught multiplied by epsilon R. Reason being कि आप फोर्स को ऐसे लिख सकते हो, one upon four pi epsilon M. Epsilon M is what, permittivity of medium. और अभी हमने देखा था कि परमिटिविटी ऑफ मीडियम क्या होती है, epsilon naught into epsilon R. इसीलिए एयर के लिए लिखा था तो एयर की परमिटिविटी रिलेटिव इज वन, इसे लिखते नहीं है, मीडियम के लिए लिखना है तो एप्सिलॉन आर आपने मल्टीप्लाई करना पड़े, करना पड़ेगा आपको। जैसे Electric field है तो मीडियम में क्या आती है Electric field, जब मीडियम में आएगी तो सिंपली यहां पे भी एप्सिलॉन नॉट के साथ में आप एप्सिलॉन आर को मल्टीप्लाई कर दोगे। ओके, एक बात और आती है यहाँ पे, जब हमने Coulomb's law लिखा था तब हम ये वाला वर्ड यूज क्यों करते हैं कि point charges, point charges word का हमने यूज क्यों करा था। देखो क्या होता है, अगर आपसे वो पूछे कि अगर दो चार्जेस हैं, उनका नेचर है सिमिलर, मींस दोनों पॉजिटिव हैं, तो क्या ये जरूरी है कि वो हर बार रिपेल ही करेंगे, क्या वो अट्रैक्ट भी कर सकते हैं? तो अगर वो बॉडीज हैं, अगर पॉइंट चार्ज नहीं है तो ये चीज बिल्कुल पॉसिबल है कि दो चार्जेस, दो, दो बॉडीज हो, उनका चार्ज सिमिलर नेचर का हो, मींस दोनों पॉजिटिव हो या दोनों नेगेटिव हो, वो अट्रैक्ट भी कर सकती हैं। कैसे? Because of induction. जैसे मान लो ये दो बॉडीज हैं, एक छोटी बॉडी है, एक बड़ी बॉडी है। ओके, इसका charge let's say it is hundred coulombs, इसका चार्ज है वन कूलम। ठीक है, अब क्या होगा, ये जब छोटी बॉडी इसके पास में आएगी तो इसमें क्या हो जाएगा, इंडक्शन। इंडक्शन होगा तो ये खुद पॉजिटिव है, पॉजिटिव ये भी है, लेकिन वन कूलम का मतलब क्या है कि लेट्स से कि इसके पास में नेगेटिव चार्ज है माइनस फिफ्टी कूलम और पॉजिटिव चार्ज कितना है फिफ्टी वन कूलम, इसलिए उनका जो रिजल्टेंट है it is plus one coulomb. Okay, तो यहां पे क्या होगा, जब ये पॉजिटिव इसके पास में आएगी तो नेगेटिव चार्ज को ये अपने पास खींच लेगी और जो इसके पॉजिटिव चार्ज होंगे उनको ये बॉडी रिपल्शन से दूर भगा देगी। अब क्या होगा, जैसे हम लास्ट टाइम बात कर रहे थे कि ये जो नेगेटिव है और जो पॉजिटिव है इनके बीच का डिस्टेंस कम है, ओके, और जो ये पॉजिटिव और ये पॉजिटिव है, इनके बीच का डिस्टेंस ज्यादा है, और हमें पता है कि जो इलेक्ट्रिक फोर्स होती है it is proportional to square of distance inversely, इसलिए अगर डिस्टेंस बढ़ेगा तो फोर्स डिक्रीज हो जाएगी, कम हो जाएगी। इसीलिए हम बोल रहे हैं कि जो ये पॉजिटिव पॉजिटिव के बीच में जो डिस्टेंस है, मतलब जो फोर्स है रिपल्शन की बिटवीन पॉजिटिव एंड पॉजिटिव, वो कम होगी एज कंपेयर टू जो इनके बीच में अट्रैक्टिव फोर्स होगी, because distance कम है। थोड़ा सा चार्ज ज्यादा होगा, मैं मानता हूं ये बात आपसे, है ना, कि ये चार्ज मान लो माइनस फिफ्टी आया तो ये आएगा प्लस फिफ्टी वन Coulomb, लेकिन डिस्टेंस का स्क्वायर होता है, इसीलिए उसका रोल ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसीलिए ओवरऑल आप यहां पे बोलोगे कि अट्रैक्टिव फोर्सेस डोमिनेट कर जाएंगी रिपल्सिव को, और ये बॉडीज अट्रैक्ट कर सकती हैं अगर ये बड़ी बॉडीज हैं तो। अगर पॉइंट चार्जेस हैं फिर तो इंडक्शन हो नहीं सकता, इसीलिए Coulomb's law में लिखा जाता है पॉइंट चार्जेस। ठीक है, फिर आगे अगर हम बात करें तो देखो अगली जो चीज आती है it is called superposition principle. Superposition principle तो क्या है, जो Coulomb's law है, पहली बात तो चलो हम हमको क्या देता है, फोर्स देता है। Force is a vector quantity, means force के लिए हमें उसका डायरेक्शन भी पता होना चाहिए, तो वो हम आगे पता कर लेंगे Coulomb's law in vector form. But superposition principle क्या होता है, इसको आप तीन जगह पढ़ते हो। एक तो इलेवंथ क्लास में पढ़ते हो आप ग्रेविटेशन में, न्यूटन्स लॉ में। दूसरा आप पढ़ते हो इनको वेव्स में, इलेवंथ क्लास में, ट्वेल्थ में पढ़ोगे बट इतना नहीं पढ़ते आप वेव ऑप्टिक्स में, वहां पे भी वेव्स में भी होता है सुपरपोजिशन। सेम चीज यहां आती है चार्ज के लिए। इसका लॉजिक क्या होता है कि जैसे मान लो आपके पास में दो चार्जेस नहीं है, बहुत सारे चार्जेस हैं, तो एक चार्ज है Q1, उसके आसपास बहुत सारे चार्जेस हैं ऐसे, ठीक है। तो अगर मुझे निकालनी है Q1 के ऊपर total force, okay, total force निकालनी है किसी एक चार्ज पे which is surrounded by a number of charges, उसके आसपास बहुत सारे चार्जेस हैं, तो इस चार्ज Q1 के ऊपर टोटल फोर्स कितनी आएगी? अगर हमें टोटल फोर्स निकालनी है तो देखो इस Q1 के ऊपर ये वाला जो चार्ज है Q2, मतलब दोनों पॉजिटिव हैं, तो ये फोर्स लगा रहा होगा रिपल्शन की, इस डायरेक्शन में लगा रहा होगा। ये Q3 negative है तो ये इसके ऊपर फोर्स लगा रहा होगा इस डायरेक्शन में F2 attraction की, ठीक है। ये Q5 है, ये इसके ऊपर फोर्स लगा रहा होगा ऐसे, मान लो F4, और ये Q4 लगा रहा होगा फोर्स इसके ऊपर ऐसे F3। तो इस एक चार्ज Q1 के ऊपर टोटल चार फोर्सेस लग रही हैं। तो according to principle of superposition, अगर हमें नेट फोर्स निकालनी है किसी भी एक चार्ज के ऊपर because of multiple other charges, तो net force is given by vector sum of individual forces due to individual charges. Means किसी भी एक चार्ज के ऊपर अगर आपको बहुत सारे चार्जेस की वजह से टोटल फोर्स निकालनी है तो आप वो जो इंडिविजुअल चार्जेस हैं उनकी वजह से लगने वाली इंडिविजुअल फोर्सेस निकाल लो और नेट फोर्स निकालने के लिए आपको इन सारी फोर्सेस को वेक्टर में ऐड करना है, डायरेक्टली ऐड नहीं करना। मतलब ऐसा नहीं बोल सकते आप कि अगर ये फोर्स है वन, ये है टू, ये है थ्री, ये है फोर, तो आप ऐसा नहीं बोल सकते कि इसके ऊपर टोटल फोर्स कितनी हो जाएगी कि four plus three seven plus two nine plus one ten, नहीं, because force is a vector. Vector में डायरेक्शन मैटर करता है, बिकॉज अगर एक फोर्स लग रही है इस तरफ टेन और एक लग रही है इस तरफ टू, तो नेट फोर्स ट्वेल्व नहीं होगी, कितनी होगी, एट न्यूटन होती है ना, वेक्टर्स लॉ ऑफ एडिशन होता है। हाँ, अगर एक फोर्स टेन ऐसे है और दूसरी फोर्स टू ऐसे है तब तो फोर्स ट्वेल्व हो जाएगी, लेकिन अगर एक फोर्स ऐसे है और एक फोर्स ऐसे है टेन, तो इनका जो रिजल्टेंट होगा वो एट और ट्वेल्व के बीच में कुछ भी हो सकता है, है ना, वेक्टर्स लॉ है, ट्रायंगल्स का पैरेललोग्राम लॉ। इसलिए वेक्टर्स को जोड़ते हैं तो उनके बीच का angle is also important, and because of the dependency on angle, इसीलिए हम बोलते हैं कि फोर्स को आपको कैसे ऐड करना है इन वेक्टर। तो ओवरऑल जो स्टेटमेंट आता है सुपरपोजिशन प्रिंसिपल का, इट इज व्हाट कि net force on any given charge due to a number of other charges is given by the vector sum of the individual forces due to individual charges. Okay, अब हम देखते हैं कि अगर हमारे पास सिर्फ दो चार्जेस हों तो उनके बीच की फोर्स को हम वेक्टर में कैसे लिख सकते हैं। उसके लिए हम बहुत बात करते हैं, हम बोलते हैं Coulomb's law in vector form. Okay, vector form में आप इसको कैसे लिखोगे। ओके, तो यहां पे क्या है, जैसे मान लो हमारे पास में दो चार्जेस हैं Q1 और Q2, let's say कि दोनों पॉजिटिव हैं, हमें दोनों का पोजीशन वेक्टर दे रखा है। पोजीशन वेक्टर सिंपली क्या होता है, ओरिजिन से हम उस पॉइंट को ज्वाइन कर देते हैं from the direction of origin towards that point, and this vector is called position vector. लिखना बड़ा आसान होता है ये। जैसे मान लो Q1 है पॉइंट ए पे, तो मान लो आपको पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स पता है माइनस वन टू थ्री, तो जो पॉइंट ए है उसका जो पोजीशन वेक्टर आएगा R one means O A vector. Simply क्या करना है, पहले वाला कोऑर्डिनेट होता है एक्स का, तो उसके आगे आप लगा दो आई कैप, दूसरा वाला होता है वाई का, उसके आगे आप लगा दो जे कैप, तीसरा वाला होता है के का, जेड का, आगे लगा दो आप के कैप। इसलिए पोजीशन वेक्टर लिखने में कोई बड़ी बात नहीं होती। तो लेट्स से क्वेश्चन में मुझसे उसने पूछा है कि भाई साहब आपको फोर्स बतानी है on charge Q2, that is जो चार्ज पॉइंट बी पे रखा हुआ है। तो आप देखोगे कि मान लो दोनों चार्ज पॉजिटिव हैं, तो ये बात तो पक्की हो गई कि इनके बीच की जो फोर्स होगी वो रिपल्सिव होगी, मींस बी पे जो फोर्स लग रही होगी उसका डायरेक्शन ये होगा। तो इस डायरेक्शन को ध्यान रख करके आप चूज करोगे कि इन दोनों वेक्टर्स को जब मैं ज्वाइन कर रहा हूं तो इनके बीच का जो ये वेक्टर आएगा हमारे पास में, ओके, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, उसको आपको फोर्स की डायरेक्शन में ही लेना है। हमेशा आपको आर वेक्टर चूज ऐसे करना है कि R vector is parallel to force. मान लो ये चार्ज होता है नेगेटिव, तो फोर्स लगती है इस डायरेक्शन में अट्रैक्शन की, तो मैं आर वेक्टर को भी ऐसे लेता। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूं? बिकॉज अगर दो वेक्टर्स पैरेलल होते हैं तो उनकी डायरेक्शन सेम होती है।
दो वेक्टर्स अगर पैरेलल हैं तो उनकी डायरेक्शन सेम होगी। डायरेक्शन सेम होने का मतलब क्या होता है? वेक्टर की डायरेक्शन का मतलब क्या होता है? उसका यूनिट वेक्टर सेम होगा। इसलिए डायरेक्शन सेम है, इसलिए आर का unit vector will be equal to unit vector of force. तो वहां से निकालना मेरे लिए आसान हो जाएगा। फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा? जो आर वेक्टर का डायरेक्शन है, मींस दोनों का unit vector will be same. Okay, अब मुझे निकालनी है ये फोर्स ऑन बी। अगर मैं बात करूं सिर्फ मैग्नीट्यूड की तब तो कोई इश्यू नहीं है। मैग्नीट्यूड क्या होगा फोर्स का? K Q one Q two upon distance का स्क्वायर। जो डिस्टेंस है it is what? Distance is A B, तो ए बी का स्क्वायर। और जो ये डिस्टेंस है A B, it is actually magnitude of R vector. जो भी ये आर वेक्टर है उसका जो मैग्नीट्यूड है, जो लेंथ है, वही तो ये है डिस्टेंस। इसलिए हमारी जो फोर्स होगी उसका मैग्नीट्यूड तो हम सिंपली क्या निकाल लेंगे, K Q one Q two upon magnitude of R का स्क्वायर। ओके, तो सारा गेम आकर के किस पे जाएगा? आर वेक्टर पे। आर वेक्टर को हम कैसे निकालेंगे? Using triangles law. अब देखो ट्रायंगल लॉ क्या कहता है कि ये वाला वेक्टर आर वन और ये वाला जो वेक्टर है आर, इन दोनों की सेंस ऑफ रोटेशन सेम है क्लॉकवाइज, और जो ये वेक्टर है are to, इसकी सेंस कैसे है? Anti clockwise. तो ट्रायंगल लॉ वेक्टर्स का क्या बोलता है कि जिन दो वेक्टर्स की डायरेक्शन सेंस सेम होती हैं उनका वेक्टर सम किसके बराबर होता है? उस वेक्टर के जिसकी डायरेक्शन सेंस उनसे अपोजिट होती है। इसलिए यहां से हम बोलेंगे by triangle law R one plus R is equal to R two. Okay, तो by triangle law of vector addition R one vector plus R is equal to R two vector. So R vector is R two vector minus R one vector. तो अगर आपको दोनों वेक्टर्स दे रखे होंगे इस तरह से आई जे के में, तब तो हमारे लिए उसको निकालना और आसान हो जाएगा, है ना। मतलब आर वन वेक्टर ये है, are to vector भी ऐसे आई जे के में होगा, तो हम इजीली उनको सेपरेट कर लेंगे, क्योंकि आई कैप वाले में आई कैप वाला ही प्लस माइनस होता है, जे वाले में जे वाला ही प्लस माइनस होता है, और के वाले में के वाला ही प्लस माइनस होता है। इसलिए हमारा काम हो जाएगा, तो हमें आर वेक्टर मिल जाएगा। आर वेक्टर हमें मिल जाएगा तो हम आर का यूनिट वेक्टर भी निकाल सकते हैं। आर किसी भी वेक्टर का यूनिट वेक्टर क्या होता है? Vector divided by its magnitude. तो हमारे को यहाँ पे आर मिल जाएगा। एक बार मान लो हमको आर वेक्टर मिल जाता, let's say हमारा आर वेक्टर आता है ऐसे two I minus J plus four K, तो आर वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या होता है? किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या होता है? जो उसका आई वाला जो कोफिशिएंट है उसका स्क्वायर रूट के अंदर, जे वाले कोफिशिएंट का स्क्वायर और के वाले कोफिशिएंट का स्क्वायर। तो बस सिंपली यहां से कितना आ जाता है ये root twenty one, sixteen plus four plus one, it is root twenty one. और एक बार हमें आर का मैग्नीट्यूड मिल जाता तो हम आर का यूनिट वेक्टर भी निकाल लेते, तो वो कितना आता हमारे पास में, R vector two I minus J plus four K upon उसका मैग्नीट्यूड, तो हमें यूनिट वेक्टर भी मिल जाता, तो हमारे दोनों काम हो जाते। अभी के लिए हम आर वेक्टर को एक बार को यही मान लेते हैं। ओके, तो आर वेक्टर को हमने यही मान लिया, तो आर का यूनिट वेक्टर क्या होगा, आर वेक्टर तो क्या है, R two minus R one, और आर वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या होता, ये जो वेक्टर है R two minus R one, इसका मैग्नीट्यूड। तो ये आ गया हमारे पास में आर का यूनिट वेक्टर। ओके, तो हमारे पास में जो फोर्स आई थी, फोर्स का मैग्नीट्यूड तो यही था K Q one Q two upon magnitude of R का स्क्वायर। लेकिन अगर हमें फोर्स को लिखना होता वेक्टर में, अगर हमें फोर्स को लिखना होता वेक्टर में, तो फोर्स वेक्टर में क्या आती, कोई भी वेक्टर क्या होता है, उसका मैग्नीट्यूड इंटू उसका डायरेक्शन। तो फोर्स का मैग्नीट्यूड तो क्या आया था, K Q one Q two upon magnitude of R का स्क्वायर। और फोर्स का यूनिट वेक्टर, ये हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि आर वेक्टर और फोर्स पैरेलल हैं, इसलिए दोनों का यूनिट वेक्टर सेम होगा। इसलिए यहाँ पे फोर्स का यूनिट वेक्टर क्या होगा, जो आर का यूनिट वेक्टर है। तो ये हमारा फॉर्मूला आ गया बेसिक फॉर्म में। थोड़ा सा इसको अगर हम मॉडिफाई करना चाहें तो हमें पता है कि किसी भी वेक्टर का यूनिट वेक्टर क्या होता है, vector divided by its magnitude. तो यहाँ पे ये आ गया। अब यहाँ पे अगर मैं लिखूं तो K Q one Q two multiplied by R vector, और डिनोमिनेटर में क्या हो जाएगा, आर के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर है और एक और मल्टीप्लाई हो रहा है, इसीलिए मैग्नीट्यूड ऑफ आर का क्यूब। तो फाइनल फॉर्मूला अगर आपको लिखना है, अब आप सिंपली बस आर वेक्टर की वैल्यू को रख दो, which is R two vector minus R one vector. तो काम खत्म हमारा। तो वेक्टर फॉर्म में क्या आएगी force, K Q one Q two, magnitude of R का क्यूब है, R is what, R two minus R one, तो उसके मैग्नीट्यूड का cube multiplied by R vector, तो यानी कि R vector is R two vector minus R one, इस तरीके से। तो हालाँकि दिखने में थोड़ा फॉर्मूला हमें डरावना सा लगता है, लेकिन जब प्रॉपर सॉल्व करोगे तो कुछ खास है नहीं। सारा गेम किसके ऊपर होता है, बस आर वेक्टर को निकालने का। अगर आपको थोड़ी बहुत नॉलेज है वेक्टर्स की तब तो कुछ भी नहीं है इसमें, नहीं भी है उसके लिए हम नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन कर लेंगे, ताकि अगर क्वेश्चन बाय चांस आ भी जाए इसके ऊपर तो आप सॉल्व कर पाओ। हालाँकि बोर्ड में चांसेस कम होते हैं कि इसके ऊपर न्यूमेरिकल आए, ज्यादातर वो ये डिराइव करवा लेता है। ओके, तो इसीलिए ऐसे हमने फोर्स निकाली अभी बी वाले चार्ज के ऊपर, सेम ऐसे हम फोर्स ए वाले चार्ज के ऊपर भी निकाल सकते थे। अगर मैं ए वाले चार्ज के ऊपर फोर्स निकालता तो ए वाले चार्ज के ऊपर जो बी वाला चार्ज है वो फोर्स लगा रहा होता बाहर की तरफ बिकॉज ऑफ रिपल्शन। तो उस केस में मैं आर वेक्टर को भी फोर्स के डायरेक्शन में यानी कि इस डायरेक्शन में चूज करता। तो सिंपली बस एक चीज बदलती अब की बार, आर टू और आर सेम सेंस में होते, आर वन होता उल्टा, तो बस आपका आर वेक्टर के आगे एक माइनस साइन लग जाता। इसलिए आप सिंपली एंड में यही बोलते जो फोर्स होगी ए की वो इक्वल तो होगी बी के, बट बीच में क्या आता है माइनस साइन। बाकी वो बात भी हम नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे, आज यहीं पे एंड करते हैं हम इसको। Thank you all for watching, ठीक है।